आपसे सादर आग्रह है कि आप सभा को संबोधित करेगे। विदान साबा स्पीकर श्री राजेंदर त्रिवेदी जी, केंद्रिय स्वास्त मंत्री डॉक्टर हर्श्वर्धन जी, डेपुटी सीम भाई नितिन पतेल जी, मंत्री मंडल के मेरे साथी, स्रिमाना स्वीनी चौवे जी, मंसुप भाई मानविया, उर्श्वतम रुपाला, गुजराज सरकार में मंत्री जीवुपेंद्र सी चुड़ास्माच्री किशोर कानानी, अन्य सभी मंत्री गण, साउसत गण, धाराशब्य गण, अन्य सभी महानुभाव, भाई और भहनो, नया साल दस तक दे रहा है, आज देश के मेडिकल इंफरस्ट्रक्चर को मजबूत करने वाली एक और कड़ी जुढ रही है, राजकोट में, All India Institute of Medical Sciences का सिलान्यास, गुजरात के साथ साथ, पूरे देश में, स्वास्त और मेडिकल एजुशन के नेटवर्क को, उसके कारण बल मिलेगा, भाई और बहनों, साल 2020 को, एक नई National Health Facility के साथ, बिदाई देना, इस साल की चुनोत्यों को भी दर्साता है, और नए साल की प्राफिक्ताओं को भी स्पस्ट करता है, यह साल पूरी दूनिया के लिए, स्वास्त के रुप में, अभूत पुरवज चुनोत्यों का साल रहा है, इस साल ने दिखाया है कि स्वास्त ही संपदा है ये कथा हमें अमारे पुर्वजों ने क्यों सिखाई है ये हमें बार-बार क्यों रटाया गया है ये 2020 ने हमें भली भाती सिखा दिया स्वास्त पर जब चोट होती है तो जीवन का हर पहलू बुरी तरह से प्रभावित होता है और सिर्फ परिवार नहीं पूरा सामाजिक दायरा उसकी लपेट में आ जाता है और इसलिए साल का ये अंतिम दीन भारत के उन लाखों डॉक्टर्स हेल्थ वारियर्स सफाई कर्मियों दवा दुकानों में काम करने वाले और दूसरे फ्रंट लाइन कोरोना योद्धाओं को याद करने का है जो मानवता की रक्षा के लिए लगातार अपने जीवन को दाओं पर लगा रहे हैं कर्तव ये प्रत पर जिन साथियों ने अपना जीवन दे दिया हैं वे आज उन सब को आदर पुर्वक नमन करता हूँ आज देश उन साथियों को उन वैग्नानी को को उन करमचारियों को भी बार बार याद कर रहा है जो कोरोना से लड़ाई के लिए जरूरी मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्टर तयार करने में दिन रात जुटे रहे हैं आज का दिन उन सत्पी साथियों की सराना का है जिनोंने इस मुश्किल दौर में गरीब तक भोजन और दूसरी सुविधाय पहुचाने में पूरे समर्पन के साथ काम किया इतना लंबा समय इतनी बड़ी आपदा लेकिन ये समाज की सामुहिक संगठिक ताकत समाज का सेवा भाव समाज की संवेदन सिलता उसी का नतिजह है कि देश वासियों ने किसी गरीब को भी इस कठिनाई भरे दिनों में रात को भूका सोने नहीं दिया ये सब नमन के पात्र है आदर के पात्र है साथियों मुश्किल भरे इस साल ने दिखाया है कि भारत जब एक जूट होता है तो मुश्किल से मुश्किल संकट का सामना को वो सामना वो कितनी प्रभावी तरीके से कर सकता है भारत ने एक जुड़ता के साथ जिस प्रकार समय पर प्रभावी कदम उठाए उसी का परणाम है कि आज हम बहुत बहतर स्थिती में हैं जिस देश में एक सो तीस करोड से ज़्यादा लोग हो गनी आबादी हो वहां करीब परीब एक करोड लोग इस बिमारी से लड़कर जीत चुके हैं कोरोना से पीडित साथ्यों को बचाने का भारत का रिकॉर्ड दुनिया से बहुत बहतर रहा है वहीं अब संक्रमन के मामले में भी भारत लगातार नीचे की तरब जा रहा है भाई और बहनों साल दोहजार बीस में संक्रमन की निराशा थी चिंताएं थी चारों तरफ सवाल या निशान थे दोहजार बीस की वो पहचान बन गई लेकिन दोहजार इकीस इलाज की आशा लेकर के आ रहा है वैक्सिन को लेकर भारत में हर जरूरी तैयारिया चल रही है भारत में बनी वैक्सिन तेजी से हर जरूरी वर्ग तक पहुंचे इसके लिए कोशिज हैं अंतीम चरणों में हैं दुनिया का सबसे बड़ा टीका करन अभ्यान चलाने के लिए भारत की तैयारिया जोरों पर है मुझे विश्वात है कि जिस तरह बीते साल संक्रमन से रोकने के लिए हमने एक जुठ होकर प्रयास किये उसी तरह टीका करन को सभल बनाने के लिए भी पूरा भारत एक जुठता से आगे बढ़ेगा साथियों गुजरात में भी संक्रमन को रोकने के लिए और अब तिका करन के लिए तैयारियों को लेकर प्रसंशनिय काम हुआ है बीते दो दसकों में जिस प्रकार का मेडिकल इंफरस्ट्रक्चर गुजरात में तयार हुआ है वो एक बड़ी वजह है कि गुजरात कोरोना चुनोती से बहतर तरीके से निपट पा रहा है एम्स राजकोर्ज गुजरात के हिल्थ नेट्वर्क को और ससक्त करेगा मजबूत करेगा अब गंबीर से गंबीर बिमारियों के लिए राजकोर्ट में ही आधुनिक सुविधा उपलब्द हो रही है इलाज और सिख्षा के अलावा इससे रोजगार के भी अनेक अवसर तयार होंगे नए अस्पताल में काम करने वाले लगबग पाँच हजार सीधे रोजगार उपलब्द होंगे इसके साथ साथ रहन सहन, खाने पीने, ट्रांसपोर्ट, दूसरी मेडिकल सुविधाओं से जुड़े अनेक अप्रत्यक्ष रोजगार भी यहां बनेंगे और हमने देखा है कि जहां बड़ा अस्पताल होता है तो उसके बहार एक छोटा शहर ही बस जाता है भाई और भेनों, मेडिकल सेक्टर में गुजरात के इस सभलता के पीछे दो दसकों का अनवरत प्रयास है समर्पन और संकल्प है, बीते छे सालों में, पूरे देश में, जिस इलाज और मेडिकल एजुकेशन को लेकर, जिस केल पर काम हुआ है उसका निस्चित लाप गुजरात को भी मिल रहा है साथियों, बड़े अस्पतालों की स्थिती, उन पर दबाव से आप भी भलिभाती परिचित है स्थिती ये थी, कि आजादी के इतने दसकों के बाद भी, सिर्फ छे एम्स ही बन पाहे थे 2003 में अटल जी के सरकार ने छे और एम्स बनाने के लिए कदम उठाए थे उनके बनाते बनाते 2012 आ गया था, यानि नव साल लग गये थे बीते छे सालों में, दस नए एम्स बनाने पर काम शुरू कर चुके हैं, जिन में से कई आज पूरी तरह से काम शुरू कर चुके हैं एम्स के साथ साथ देश में, 20 एम्स जैसे ही, सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल्स का निर्मार्पी किया जा रहा है साथियों, साल 2014 से पहले हमारा हेल्थ सेक्टर अलग-अलग दिशा में अलग-अलग एप्रोच के साथ काम कर रहा था प्राइमरी हेल्थ केर का अपना सिस्टम था गावों में सुमिधाय नके बराबर थी हमने हेल्थ सेक्टर में हस्पिटल होलिस्टिक तरीके से काम करना सुरू किया हमने जहां एक तरफ प्रिवेंटिव केर पर बल द्या वहीं इलाज की आधुनिक सुमिधाओं को भी प्राक प्वित्ता थी। हमने जहां गरीब का इलाज पर होने वाला खर्च कम किया वहीं इस बात पर भी जोड दिया कि डॉक्टरों की संख्या में तेजी से वृत्ति हो। साथियों, आयुश्मान भारत योजना के तहट देश भर के दूरदारत के इलाकों में लगभग देड़ लाख हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर बनाने के लिए काम तेजी से चल रहा है। अभी तक इन में से पचास हजार सेंटर सेवा देना सुरू भी कर चुके हैं। लगभग पांच हजार गुजरात में ही हैं। इस योजना से अब तक देश के करीब देड़ करोड गरीबों को पांच लाख रुपिये तक का मुप्त इलाज मिला है। इस योजना ने गरीब भाई बेहनों की कितनी बड़ी मदद की हैं। इसके लिए एक आंकड़ा मैं देश को बताना चाहता हूं। सात्यों आईश्मान भारत योजना से गरीबों के लगभग तीस हजार करोड रुपिये से ज़्यादा बचे हैं। तीस हजार करोड रुपिये यह बहुत बड़ा रकम है। आप सोचिए इस योजना ने गरीबों को कितनी बड़ी आर्थिक चिंता से मुक्त किया है। कैंसर हो, हार्ट की प्राब्लेम हो, किड्नी की परेशानी हो, अनेकों गंभीर बिमारियों का इलाज, मेरे देश के गरीबों ने मुप्त कराया है, और वो भी अच्छी अस्पतालों में है। साथियों, बिमारी के दौरान गरीबों का एक और साथी है जन आउशदी केंद्र, देश में लगभग साथ हजार जन आउशदी केंद्र, गरीबों को बहुती कम किमत पर दवाईयां उपलब्द करा रहे हैं। इन जन आउशदी केंद्रों पर दवाईयां करीब करीब 90 प्रतिशत तक सस्ति होती हैं, यहने 100 रुपी की दवाई 10 रुपी में मिलती हैं। साड़े तीन लाग से जादा गरीब मरीज हर रोज इन जन आउशदी केंद्रों का लाब ले रहे हैं। और इन केंद्रों की सस्ति दवाईयों की बज़े से गरीबों के हर साल आउशदन एवरेज 3600 करोड रुपीय खर्च होने से बच रहे हैं। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी मदद हो रही हैं। वैसे कुछ लोगों के मन में सवाल उट सकता हैं। कि आकिर सरकार इलाज का खर्च कम करने दवाईयों पर होने वाले खर्च को कम करने पर इतना जोर क्यों दे रही हैं। साथिया हम में से अधिकाउस उसी पुरुष्ट भूमी से निकले लोग हैं। गरीब और मद्यमबर्ग में इलाज का खर्च हमेशा से बहुत बड़ी चिंता रहा है। जब किसी गरीब को गंबीर बिमारी होती हैं तो इस बात की संभावना बहुत जादा होती हैं। कि वो अपना इलाज कराए ही नहीं है। इलाज के लिए पैसे न होना, गर के अन्य खर्च, अपनी जिम्मेदारियों की चिंता, व्यक्ति के वहवार में ये बड़लाव लाही देती है। और हमने देखा है, जब गरीब बिमार हो जाता है, पैसे नहीं होते हैं, तो वो क्या करता है? दोरे धागे की दुनिया में चला जाता है, पूजा पाड़ की दुनिया में चला जाता है, उसको लगता है, वही से बच जाओंगा, लेकिन वो इसलिए जाता है, हम ये न कहें है कि जो वहवार पैसे की कमी की विज़े से बदल लाता है वही वहवार जब गरीब के पास एक सुरक्षा कवर्थ होता है तो वे एक आत्मिस्वास में बदल जाता है आईश्मान भारत योजना के तहट गरीबों का इलाज लोगों की स्चिंता इस वहवार को बदलने में सफल रहा है जिसमें वो पैसे की कमी की वज़े से अपना इलाज कराने अस्पताल जाते ही नहीं थे और कभी-कभी तो मैंने देखा है कि घर के जो बुजूर्ख है जादा बुजूर्ख नहीं 45-50 साल की आयों बड़े बड़े बंच्ति वे इसलिए मिमार दमाई नहीं करा ते और कर्ज हो जाएगा तो सारा कर्ज बच्चों को देना पड़ेगा और बच्चे बरबात हो जाएगे बच्चों की जिन्द्गी बरबाद नहों इस ले कई माबाप जीवन भर द्र्ध जहलते हैं और दर्ध में ही मरते हैं क्योंकि कर्ज ना हो दर्द जहले लेकिन बच्चों के नसीब में कर्ज ना आएं इसलिए वो treatment नहीं कराते हैं खास पर यह भी सही है कि प्राइवेट हॉस्पिटल जाने के तो गरीब पहले कभी सोची नहीं पाता था कि अईश्वान भारत के बाद अब यह भी बदल रहा है सात्यों अपने स्वास्त की सुरक्षा का एहसास इलाज के लिए पैसे की उतनी चिंता का न होना इसने समाज की सोच को बदल दिया है और हम इसके नतीजे भी देख रहे हैं आज हेल्थ और वैलनेस को लेकर एक सतर्ता आई है गंबीता आई है और यह सिर्फ शहरों में हो रहा है ऐसा नहीं है अब दूसरे देश के गाउँ में भी अब यह दूर सुदूर हमारे देश के गाउँ में भी यह जागरूता हम देख रहे हैं व्याभार में परिवर्तन के ऐसे उधारण अन्निक शेत्रों में भी नजर आ रहे हैं जैसे सोचालाजों की उपलब्दता से लोगों को स्वच्छता के लिए और जागरू किया है हर गर जल अभियान लोगों को स्वच्छ पानी सुनिशित कर रहा है पानी से होने वाली बिमारियों को कम कर रहा है रसोई में गैस पहुंचने के बाद न सिर्फ हमारी बहन बेटियों का स्वात सुदर रहा है बलकि पूरे परिवार में एक सकारत्मक्ता की सोच आई है ऐसे ही प्रधान मंत्री सुरक्षत मात्रुत्व अभियान के गर्मवती महलाओं को रेगुलर चेक आपके लिए प्रोटसाइद किया है और चेक अपके कारण उनको पहले से गंबीरता की तरफ इंगित कर दिया जाता है इसका लाब यह हो रहा है कि गर्मवस्ता के दौरान जो कॉंप्रिकेटेड केसिस होते हैं वो जल्दी पकड़ में आते हैं और उनका समय पर इलाज भी होता है वहीं प्रधान मंत्री वामात्रू बंदना योजना के दौरा ये सुनिशित किया जा रहा है कि घर्मवती महलाओं को परियाप्त पोशन मिले देखभाल मिले पोशन अभ्यान ने भी उनमें जागरुता बढ़ाई है इन सारे प्रयासों का एक बहुत बड़ा लाप ये मिला है कि देश में maternal mortality rate माता मृत्युदर पहले के मुकामले काफी कम हो रहा है साथियों सिर्फ आउटकम पर परणाम पर ही फोकस करना काफी नहीं होता है इंपैक्ट महत्पुण है लेकिन implementation भी उतना ही महत्पुण है और इसलिए मैं समयता हूं कि व्यावार में व्यापक परिवर्तन लाने के लिए हमें सबसे पहले प्रोसेस प्रक्रिया में सुधार करना आवशक होता है बीते वर्षों में देश पर इस पर देश ने इस पर बहुत जोड दिया गया है इसका नतिज़ा यह है हम देख रहे हैं कि देश के हिल सेक्टर में जहां जमीनी स्थर पर बढ़लाव आ रहा है और लोगों को जो सबसे बड़ी चीज मिली है वो है एक्सेस स्वास्त सुवीधाओं तक उनकी पहुंच और मैं स्वास्त और सिक्षा के एक्सपर्ट से आज यह भी आगरह करूंगा कि वो सरकार की इन योजनाओं का बेटियों की एजुकेशन पर जो प्रभाव बढ़ा है उसका जरूर अध्यन करें यह योजनाओं यह जागरुता एक बड़ी वज़े है जो स्कूलों में बेटियों की ड्रॉप आउट रेट में कमी ला रही है साथियों देश में मेडिकल एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए भी मिशन मोड़ पर काम चल रहा है मेडिकल एजुकेशन की मनेजमेंट में जुड़ी समस्याओं में रिफॉर्म्स किये पारम पारीग भारतिये चिकित साथ से जुड़ी सिक्षा में भी जरूरी रिफॉर्म्स किये नेशनल मेडिकल कमिशन बनने के बाद हेल्थ एजुकेशन में क्वालिटी भी बहतर होगी और क्वान्टिटी को लेकर भी प्रगति होगी ग्रेजुएट्स के लिए नेशनल एग्जिट टेस्ट उसके साथ साथ दो साथ का पोस्ट अंबीबियस डिप्लोमा हो या फिर पोस्ट ग्रेजुएट डॉक्टर के लिए डिस्ट्रिक रेसिदेंसी स्कीम हो ऐसे नए कदमों से जरूरत और गुणवत्ता दोनों स्तर पर का किया जा रहा है साथियों लक्ष ये हैं कि हर राज्य तक एम्स पहुंचे और हर तीन लोग सबाक्षेत्र के बीच में एक मेडिकल कॉलेज जरूर हो इनी प्रयासों का प्रणाम है कि बीते छे साल में MBBS के 31,000 नई सीटे और पोस्ट ग्रेजुएट के में 24,000 नई सीटे बढ़ाई गई है साथियों हेल्ट सेक्टर में भारत जमीनिस्टर पर बड़े परिवर्तन की और बढ़ रहा है अगर 2020 हेल्ट चलेंजिस का साल था तो 2021 हेल्ट सॉलुशन का साल होने वाला है 2021 में विश्व स्वास्त को लेकर और ज्यादा जागुरु होकर समाधानों के तरफ बढ़ेगा भारत ने भी जिस तरह 2020 में हेल्ट चैलेंजिस में से निपटने में अपना योगदान दिया है वो दुनिया ने देखा है मैंने शुरू में इनका जिक्र भी किया है साथियों भारत के ये योगदान 2021 में हेल्ट सॉलुशन के लिए सॉलुशन के स्केलिंग के लिए महतवपुन होने वाला है भारत फ्यूचर ऑफ हेल्थ और हेल्थ ऑफ फ्यूचर दोनों में ही सबसे महतवपुन रोल निपाने जा रहा है जहां दुनिया को कॉंपिटन मेडिकल प्रोफेशनल्स भी मिलेंगे उनका सेवा भाव भी मिलेगा यहां दुनिया को मास इम्मिनाजेशन का एक्स्पिरेंस भी मिलेगा और एक्स्परटाइज भी मिलेगी यहां दुनिया को हेल्थ सॉलुशन्स और टेकनलोजी को इंटिग्रेट करने वाले स्टार्ट अप्स और स्टार्ट अप इको सिस्टिम भी मिलेगा यह स्टार्ट अप्स हेल्थ केर को एक्सेसेबल भी बना रहे हैं और हेल्थ आउटकम्स को इंप्रूब भी कर रहे हैं साथियों आज हम सब यह देख रहे हैं कि बिमारिया अब कैसे ग्लोबलाइज हो रही है इसलिए यह समय की है और यह समय है कि हेल्थ सॉलूइशन भी ग्लोबलाइज हो दुनिया एक साथ आकर प्रयास करें रिस्पॉंड करें आज अलग थलग प्रयास साहिलोज में काम करना यह रास्ता काम आने वाला नहीं है रास्ता हैं सब को साथ लेकर चलना सब के लिए सोचना और भारत आज एक ऐसा ग्लोबल प्लेयर है जिसने यह करके दिखाया है भारत ने दिमांड के मुताबिक एड़प्ट इवाल एन एक्स्पांड करने की अपनी शमता को साबित किया है हम दुनिया के साथ आगे भड़े कलेक्टिव एफर्स में वैल्यू एडिशन किया और हर चीज से उपर उठर हमने सिर्फ और सिर्फ मानवता को कैंदर में रखा मानवता की सेवा की आज भारत के पास शमता भी है और सेवा की भावना भी है इसलिए भारत ग्लोबल हेल्थ का नर्व सेंटर बनकर उभना है 2021 में हमें भारत की इस भूमिका को और मजबूत करना है साथियों हमार यहां कहते हैं सर्वम अन्य परित्यज्य शरिरम पालिये दतह याने सबसे बड़ी प्रात्मिक्ता सरीर के स्वास्त की रक्षा ही है सब कुछ छोड़कर पहले स्वास्त की ही चिंता करनी चाहिए नए साल में हमें इस मंत्र को अपने जीवन में प्रात्मिक्ता के साथ उतारना है हम स्वस्त रहेंगे तो देश स्वस्त रहेगा और हम यह भी जाने जो फिट इन्डिया मुमेंट चल रहा है वो सिर्म नवजवानों के लिए हैसा नहीं है हर उम्र के लोग यह फिट इन्डिया मुमेंट से जूडने चाहिए और यह मौसम भी फिट इन्डिया के अपने मुमेंट को गती देने के लिए बहुत अच्छा है कोई परिवार ऐसा नहों हो चाए योग की बात हो चाए फिट इन्डिया की बात हो हमें अपने आपको स्वस्त रखना ही होगा बिमार होने के बाद जो परेशानिया होती है स्वस्त रखने के लिए उतने प्रेतन नहीं करने पड़ते हैं और इसलिए फीट इंडिया इस बात को हम हमेशा यात रखे अपने आपको फिट रखे हैं, अपने देश को फिट रखे हैं, ये भी हम लोगों का करतावी हैं, राजकोर के मेरे पैरे भाईयों बहनों, गुजरात के मेरे पैरे भाईयों बहनों, ये बात न भुलें कि कोरणा संक्रमन घड़ जरूर रहा है, लेकिन ये ऐसा वाइरस है, जो तेजी से फिर चपेट में ले लेता है। इसलिए दोगज की दूरी मास्क और सैनिटेशन के मामले में धील बिल्कुल नहीं देनी है। नया साल हम सभी के लिए बहुत खुश्यां लेकर के आये। आपके लिए और देश के लिए नया साल मंगल हो। लेकिन मैं ये भी कहूंगा। मैं पहले कहता था जब तक दवाई नहीं तब तक डिलाई नहीं। बार बार कहता था। अब दवाई सामने दिख रही हैं। कुछी समय का सवाल है। तो भी मैं कहूंगा। पहले मैं कहता था दवाई नहीं तो डिलाई नहीं। लेकिन अब मैं फिर से कह रहा हूं दवाई भी और कड़ाई भी। कड़ाई भी भरतनी है और दवाई भी लेनी है। दवाई आ गई तो सब छूट मल गई यह ब्रह्म में मत रहना। दुनिया यही कहती हैं। वैज्ञानिक यही कहते हैं। और इसलिए अब मंत्र रहेगा हमारा 2021 का दवाई भी और कड़ाई भी। दूसरी एक बात हमारे देश में अफ्फाओं का बाजार जड़ा तेज रहता है। भाती भाती के लोग अपने नीची स्वात के लिए कभी घेर जिम्माना वेफार के लिए भाती भाती अफ्फाएं फेलाते हैं। हो सकता है जब वैक्षिन का काम पारंभ हो तो भी अफ्फाओं का बाजार भी उतना ही तेज चलेगा। किसी को बुरा दिखाने के लिए सामान्य मानिवी का कितना नुक्षान हो रहा है इसकी परवा किये बिना न जाने अंगिनत काल्पनिक जूट फैलाए जाएंगे। कुछ मात्रा में तो सुरू भी हो चुके हैं। और भोले भाले गरीब लोग या कुछ बदिरादे से काम करने वाले लोग बढ़े कन्विक्शन के साथ इसको फैलाते हैं। मेरा देश्वासियों से आगर होगा कि कोरोना के खिलाप एक अंजान दुश्मन के खिलाप लड़ाई है। अफ़ाओं के बाजार गर्म न होने दें। हम भी सोशल मेडिया में कुछ भी देखा भीना फॉरवर्ड न करें। हम भी एक जिम्मिवार नागरी के रूप में। आने वाले दिनों में देश के अंदर स्वास्त का जो अभ्यान चलेगा। हम सब अपनी तरफ से योगदान दें। हम सब अपनी तरफ से जिम्मिवारी उठाएं। और जिन लोगों के लिए पहले ये बात पहुचानी हैं। उनमें हम पूरी मदद करें। जैसे ही वक्षिन का मामला आगे बढ़ेगा। देश वाच्यों को समय पर उसकी सूचना मिलेगी। मैं फिर से एक भार 2020 के लिए आप सबको बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूं। और राजकोटना मारा भाईयों बैनों ने आजे घणा समय माने फरी दर्शन करवानों मोकों मले होशे। खासी मोटी संख्या में आपना बदाना दर्शन थे रहाँचे। आपना आशिरवाद मनी रहाँचे। मारा माटे दूखनी पन गडी छे। कानके मारा एक अच्छा मित्र बाई अभई भार्दवाच एमना में गुमावी दीदा। कोरुनाने कारणे गुमावी दीदा। आजे जारे राजकोट वासियोनी बच्चे आवेश्वितारे। यह भईनु स्मारन थोग बहुत स्वाभाविक्षे। हो यहमने आदर पूर्वक स्रद्धांजली पना आपूछो। अने फरी एक बार राजकोट वासियोने गुजरात वासियोना एम्स गुजरात ना कौने-कौना नरलोकों माटे शे। सव गुजरात वासियोने एम्स माटे अनेक-अनेव शुपकामना हो। नवा वर्षनी खुप-खुप शुपकामना हो। धन्यवाद। प्रावना हुआ